नमस्कार दोस्तों एक और नई प्लानिंग के साथ बेहतरीन सा घर का नक्ष्य हम आपके लिए लेका रहा है चलते हैं बात कर लेते हैं आज हम इस घर के बारे में कि किस तरीके से हमारा घर बनाया जा रहा है और वीडियो के लाश्ट्व में हम इसमें ये भी जानेंगे कि इ यहां पर दोस्तों आपको एक दोर मिल जाता है आपके लेसरे सो यहां पर अपने घर से आनि अंदर से दिया है और हमने बाहर से अला जाएंगे आए अंदर और जो आये चले जाएंगे और यहां पर Bentow alguien आप कोई window भी बड़ी सी देखने को मिल जाती है ताकि हमारी इस bedroom का ventilation होता रहा है और इस bedroom में दोस्तों हमारा safety tank को भी बना हुआ है देख सकते हैं यह हमारा safety tank बना हुआ यानि जो आपका lighting bathroom का गड़ा होगा तो उसका यहाँ पर safety tank को बनाया गया है तो यहाँ पर दोस्तों आपका यह first bedroom हो गया उसके बाद इस first bedroom से हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको मिल जाता है sitting hall यहाँ पर आप अपना sofa वगरे लगा सकते हैं sitting के purpose से और इसी sitting hall में एक तरफ हमने open kitchen बनावाई है यहाँ पर देख सकते हैं आपको open kitchen मिल जाता है 7 feet by 8 feet में यहाँ पर आपका 2 feet platform की विट्टों का यहाँ पर आपको open kitchen देखनों को मिल जाता है और उपर की तरफ भी कुछ part partition दे दिया गया है ताकि कम पैसों में या हमारा घर एक अच्छा और खुबसूरत सा बन सके कम खर्चों और लागत के साथ तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आपको open kitchen देखनों को मिल जाता है 7 feet by 8 feet का यहाँ पर आपको open kitchen हो जाएगा L shape वाला आपको open kitchen देखनों को मिल जाता है L type से यहाँ पर आपका platform बनाया गया है और उसके बाद यहाँ पर आप दोस्तों अपना kitchen के लिए dining area कर सकते हैं इस वाली जगह पर यहाँ आप इस वाली जगह को ऐजा sitting के purpose से यूज कर सकते हैं आप इसको lobby area भी बोल सकते हैं आप चाहें तो इस वाली जगह को sitting के purpose से या dining area के purpose से यूज़ कर सकते हैं तो यहाँ पर आपका open kitchen है और यहाँ पर kitchen के लिए आपका dining area भी आप चाहेंगे तो आपका dining area हो जाएगा उसके बाद फिर दोस्तों इस sitting hall से और आगे आप बढ़ते हैं पीछे की तरब तो यहाँ पर मिल जाता है आपको पीछे एक टॉबालेट एंड bathroom रखा है हमने अटाय अगर हम बात करते हैं सबसे पहले bedroom की तो यहाँ पर पीछे आपको एक bedroom मिल जाता है देख सकते हैं उसका यहाँ पर आपको डोर मिलता है 3 feet by 7 feet height का यहाँ पर आपका डोर है और यहाँ पर एक window हमने रखी है अपने हौल की तरफ ताकि हमारे इस बेडरूम का भी अच्छा सा विंटिलेशन होता रहा हमारे हौल से तो यहाँ पर आपको मिल जाता है सेकंड बेडरूम पीछे की तरफ हमने यहाँ पर बेडरूम रखा था यानि यहाँ पर आपको attach washroom मिल जाता है यहाँ पर आपका attached two-wheel window bathroom इसमें रहेगा काफी बलए space में यहाँ पर आपको डोर मिल जायेगा washroom के लिए तो आप इससे आगे बढ़ेंगे तो पहुंचते हैं अपने washroom में तो काफी बड़े space में आपका यहां पर attached washroom मिलता है, इसके size की बात करते हैं, तो 5 feet by 10 feet में यहां पर आपको washroom मिल जाता है, इसमें आपका दोनों attach रहेगा, उसके साथ ती साथ यहां पर आप अपनी washing machine भी इसमें रख सकते हैं, तो काफी बड़े स्पेस में यहाँ पर आपको वाश्रून देखने को मिल जाता है दोस्तों तो कुछ इस तरीके से हमारा यह घर डिजाइन किया गया था और आप इससे आगे बढ़ते हैं तो देख सकते हैं आपको जो पोर्च एरिया था वहाँ पर हमारी सीड़ी डिजाइन थी तो किस तरीके से हमारी सीड़ी डिजाइन है वो भी हम चलते हैं आपको पोर्च एरिया से लेकी चलते हैं दिखा देते हैं किस तरीके से यहां पर हमारी सीड़ी डिजाइन है देख सकते हैं इसी हॉल से मिल जाता है यहां पर आपको सीड़ी यहां से हम चड़ते हैं अपनी सीड़ी पर और उसके बाद सीड़ी हमारी जो है उसी सीड़ी की नीचे यहां पर हमारा देख सकते हैं लैं कि किस तरह के से इसका फरंट एलिवेशन बनाया जा रहा है तो यहां पर देख सकते हैं आपको इस पोर्च में सीडी डिज़ाइन मिल जाती है और यहां पर आपको यह मेन डॉर आपका यह यहां पर अपना गेट लगा सकते हैं या चाहां तो आप डबल इंटरी का दौर भी बगल में यहां पर आपको एक गेश्ट रूम का दोर मिल जाता है यह आपका में डोर रहेगा यहां पर गेट भी आप लगा सकते हैं यह डबल इंट्री का दोर भी लगा सकते हैं फिर यहां पर आपको मिल जाता है बगल में एक दोर यानि यह आपका गेश्ट रूम का दोर ताकि अगर आपको कोई गिष्ट आते हैं तो इस वाले डोर्स अंदर जाते हैं और वेंटिलेशन के लिए आपको एक विंडो भी फरंटों में देखने को मिल जाती है तो कुछ इस टाइप से फरंट की डिजाइन थी और दोस्तों अगर हम इसके लागत की बात करते हैं कि अ तो टोटल खर्च आया है पांच लाक रूपए आया है तो फिरंट ये वीडियो आपको ऐसे लगे पिलीज हमें कमेंट के कैसे बताएं थैंक्स फॉर वाचिंग